आगे से BTTH की वीडियो हम Miss Voice Over two channel पर लाया करेंगे तो आप BTTH को वहां जाकर जरूर देखें। BTTH की latest video Miss Voice Over two पर है, इसलिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं। हाय गाइस, आपके लिए गुड न्यूज है। Jade Dynasty का सीजन टू इस सैटरडे को रिलीज होगा। अगर आपने सीजन वन नहीं देखा तो उसका प्लेलिस्ट लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहां जाकर उसे जरूर देखें ताकि आपको पूरी स्टोरी फिर से याद आ जाए। जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि यू हाओ और लिन चैन ने अकेले ही ओपोनेंट टीम को अपने पहले ही अटैक में हरा दिया था और इससे अब सभी को समझ आ जाता है कि श्रेक एकेडमी के मेन मेंबर्स कितने ज्यादा ताकतवर हैं। अब सीनियर्स के आने से जू शानसी वगैरह सब रिलीफ में है, क्योंकि अब ये उनकी हेल्प से जरूर फाइनल्स में पहुंच जाएंगे। जू शैंसी कहता है कि अब तो सीनियर्स यहाँ आ ही गए हैं और मुझे अब अपनी स्किल्स को और ज्यादा दिखाने का मौका इतना नहीं मिलेगा। और फिर मजाक में कहता है कि जिया नैनंग भी मेरी काबिलियत को देखकर इम्प्रेस नहीं हो पाएगी। जिया नैंग गुस्से में उसकी चेयर को धक्का दे देती है, जिससे जू शैंसी नीचे गिर जाता है और सब हंसने लगते हैं। यू हाओ कहता है कि जब से कंपटीशन शुरू हुआ है मेरी सोल पावर एक से बढ़ गई है, मैं अब लेवल 28 पर हूँ, वैंगडोंग लेवल 32 पर है और जियाओ ज़ाओ लेवल 30 को क्रॉस कर चुकी है। उसे बस एक सोल रिंग चाहिए आगे के लेवल्स पर जाने के लिए। काय तो जियाओ ज़ाओ के एडवांसमेंट को देखकर खुश है और फिर वहाँ टीचर वो उन्हें बताती है कि अभी तक के रिजल्ट्स ये हैं। Shrek school, imperial school of soul struggle, soul fight, royal school he final तक पहुंच पाए हैं। सोल फाइटिंग स्कूल के अंदर फाइव सोल के और दो सोल सेक्ट के सोल मास्टर्स हैं और उन सभी के पास सोल गाइड वेपन्स है। फाइनल्स के रूल्स बदल गए हैं और नए रूल्स के अकॉर्डिंग इन दो दिनों में ग्रुप बैटल और इंडिविजुअल बैटल दोनों होंगे। वैंग टोंग कहता है कि दो बार मैचेस कराने का सिंपल सा रीजन यही है ताकि दो बार टिकट्स बेची जा सके मैच की और इन्हें मुनाफा ज्यादा हो। टीचर्स वो कहती है कि क्योंकि हमारी टीम अभी ऑर्गेनाइज ठीक से नहीं हुई है, इसलिए हमारा स्केड्यूल अब बहुत ज्यादा हेवी होने वाला है। अब तभी वहाँ एक लड़की आती है और ये स्टार लाइट ऑक्शन की होस्ट थी। वो होस्ट इन सभी को ग्रीट करती है और कहती है कि हम आज रात बहुत टॉप लेवल का ऑक्शन रखने जा रहे हैं और हम आपको खुद यहाँ इनविटेशन देने आए हैं क्योंकि आप हमारे खास गेस्ट हो। ये सुनकर सब खुश हो जाते हैं और टीचर्स वो उसे थैंक यू बोलकर कह देती है कि हम टाइम पर वहाँ पहुँच जाएंगे। अब सभी ये रात को ऑक्शन में जाते हैं एंड ऑक्शन शुरू होता है, जिसमें पहला आइटम लेवल एट का मिले सोल गाइड टूल है, जिस पर 10 लोगों ने बोली लगाई है, जो लास्ट में 1.56 मिलियन पहुंच गई थी। इस वेपन का नाम टायरेंट टाइगर सोल ब्लेड है और हालांकि ये वेपन दाई यू हैंग के लिए काफी सूटेबल होता, लेकिन इसकी कीमत बहुत ज्यादा है। और टीचर्स वो इस बात को समझाती भी है कि हमारा इस बार का बजट अभी के लिए लिमिटेड है, इसलिए जो तुम्हें लेना है वो सोच समझ कर लेना। जिस पर दाई यूहेंग कहता है कि मैं इसे अपने पैसों से लेना चाहता हूँ ताकि बाकी लोगों को और अच्छा मिल सके। दाई यूहेंग एक राजा का बेटा है, इसलिए पैसों की तो उस पर कोई कमी ही नहीं है। असल में अभी सिर्फ आइटम्स को दिखाया जा रहा है कि इस ऑक्शन में क्या-क्या बिकने वाला है।
बोली लगनी बाद में शुरू होगी। अब होस्ट अगला आइटम जो रखती है वो बहुत ज़्यादा खास है। ये एक सोल बोन है और इस सोल बोन को देखते ही आइस बैंग एम्परर को गुस्सा आने लगता है, क्योंकि ये सोल बोन उसके क्लैन के किसी मेंबर की सोल बोन है। होस्ट बताती है कि ये जो सोल बोन है वो हालांकि सिर्फ पचास हजार साल पुरानी है, लेकिन इसकी जो पार है वो एक लाख साल पुरानी सोल बोन से कम नहीं है, क्योंकि ये सोल बोन फार नॉर्थ में मिलने वाले super soul beast ice scorpion की है। जितना कम टेम्परेचर होगा उतनी इसकी आइस ज्यादा टेरिफाइंग होगी। आइस स्कॉर्पियंस एक्सट्रीम आइस का एट्रीब्यूट रखते हैं और इस सोल बोन में एक खास सोल स्किल है जिसका नाम आइस बर्स्ट है, जो बहुत ज्यादा डिवास्टेटिंग ब्लो करती है अपने शिखर पर। ग्रैंड सोल लैंड मास्टर तक भी इसके अटैक से थोड़ा अफेक्ट हो सकता है। आइस बैंग एम्परर को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था कि ये मेरे ही मेंबर की सोल बोन की नीलामी कर रहे हैं, इसलिए यू हाओ उसे शांत कराता है और कहता है कि तुम चिंता मत करो, मेरे पास एक तरीका है। टीचर्स वो कहती है कि ऐसे टाइप की सोल बोन हासिल कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, लेकिन अकेडमी इसे हासिल करने के लिए पूरा ट्राई करेगी। वो फिर यू हाओ और ल्यू शन से पूछती है कि तुम में से ये किसे चाहिए। यू हाओ टीचर जुओ से कहता है कि क्या ऐसा हो सकता है कि मैं पर्सनल में हो से जाकर बात कर पाऊं। टीचर जुओ मान जाती है और अपने श्रेक एकेडमी के बड़े नाम की वजह से वो ऑक्शन को थोड़ी सी देर के लिए रुकवाकर यू हाओ को हो से मिलवाने चली जाती है। हो श्रेक एकेडमी के पास आती है और पूछती है कि तुम लोग कह रहे हो कि ऑक्शन में गड़बड़ है, तुम ये किस आधार पर कह रहे हो? टीचर जुओ कहती है कि हम ये यू हाओ के ice jade scorpion martial soul की वजह से कह रहे हैं। यू हाओ कहता है कि प्रॉब्लम सोल बोन में नहीं बल्कि इसको एब्सॉर्ब करने के बारे में है। यू हाओ फिर अपने आइस जेड स्कॉर्पियन की मार्शल सोल को बाहर निकालता है और कहता है कि बिना आइस स्कॉर्पियन मार्शल सोल के कोई भी सोल मास्टर इसे अपनी बॉडी के अंदर फ्यूज नहीं कर पाएगा, क्योंकि इसके अंदर काफी ज्यादा एक्सट्रीम आइस एट्रीब्यूट है, इसलिए इसको इस तरह ऑक्शन में रखना सही नहीं। होस्ट कहती है कि ये काफी बड़ी बात है और इसका फैसला मैं खुद नहीं ले सकती, इसलिए आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए। होस्ट वहाँ से चली जाती है और फिर राजा को बुलाकर लाती है और राजा कहता है कि मैंने अभी इनसे तुम्हारी सारी बातें सुनी, क्योंकि ये सोल बोन इस ऑक्शन हाउस की है, इसलिए हम फिर आपको बिना ऑक्शन किए तो ये नहीं दे सकते, लेकिन अगर आप चैंपियनशिप को जीत जाते हो तो हम इसको प्राइस के तौर पर आपको दे देंगे। अब आप ये हासिल कर पाते हो या नहीं आपकी एबिलिटीज पर डिपेंड करेगा। ये चीज सबको सही लगती है और ऑक्शन कंटिन्यू होता है। अब ऑक्शन के अंदर अगला आइटम डिवाइन सीलिंग टेरेस रखा जाता है, जो कि लेवल नाइन के सोल गाइड मास्टर ने बनाया है। इसके अंदर टाइम एंड स्पेस को सील ऑफ करने की ताकत है और ये लेवल नाइन का सोल गाइड टूल वेपन है। ये सुनकर सभी शॉक हो जाते हैं, क्योंकि लेवल नाइन का सोल गाइड टूल तो कोई भी नहीं बना सकता सिवाय सन एंड मून एम्पायर के।
काई तो कहता है कि अगर हमें ये मिल जाए तो हमारी एकेडमी के लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि लेवल नाइन का सोल गाइड टूल कहीं पर भी नहीं है और इसके रिवर्स इंजीनियरिंग करके हम इसके जैसे और भी वेपन्स फिर बना पाएँगे। सन एंड मून एम्पायर के लोग भी इस ऑक्शन में हैं और वो भी शौक है कि हमारी इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आखिर इनके हाथ में कैसे लगी। ज़रूर हमारे एम्पायर में कोई जासूस है जो हमारी टेक्नोलॉजी को इन्हें बेच रहा है। अब अगला आइटम रखा जाता है और इसका नाम फेंगशन टेरेस है और ये असल में एक पॉट है जिसके अंदर वैक्यूम है और इस पॉट के अंदर एक बहुत ही खतरनाक सोल बीस्ट का एम्ब्रियो रखा है। एम्ब्रियो का मतलब गर्भ होता है, यानी जब बच्चा पेट के अंदर होता है और सिर्फ़ दो तीन महीने का होता है तो उसे एम्ब्रियो कहते हैं। ये embryo decade millennium soul beast का है और जब कोई इसे हासिल करेगा तो उसे बिना मेहनत के ही एक लाख साल पुरानी मिलेनियम सोल रिंग और सोल बोन मिल जाएगी। टीचर्स वो कहती है कि ऐसा करना इस सोल बीस्ट के लिए बहुत क्रूअल है, लेकिन ये अच्छा मेथड है किसी को बिना किसी मेहनत के सोल रिंग देने का। You how भी समझ जाता है कि जिसने भी ऐसा किया है वो बहुत ज़्यादा ताकतवर और निर्दयी है। इस डिवाइन टेरेस की एयर आइस बैंग एम्परर को थोड़ी फेमिलियर सी लगती है, लेकिन वो नहीं समझ पाता कि ये एग्जैक्ट है क्या। जो ये एम्ब्रियो है वो लेवल नाइन के कंटेनर में सील है और इसको हासिल करने से सोल मास्टर की पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसकी starting price 100 millennium gold soul coins की है और सभी अपनी अपनी बोली इस पर लगाने लगते हैं और सन एंड मून एम्पायर 150 मिलियन कॉइन्स देकर इसे अपना बना लेता है। ये देखकर जू शांसी को बहुत बुरा लगता है कि ये चीज़ उसके राइवल के पास चली गई। अब ये सभी ऑक्शन खत्म होने पर यहाँ से चले जाते हैं और हम राजा के चेहरे पर एक दुख भी देख पाते हैं कि ये item sun and moon empire के पास आ गया, क्योंकि आगे आने वाले दस सालों में सन एंड मून एम्पायर बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाएगा तो वो हम पर हमला कर सकता है। अब अगले मैच में मेन मेंबर्स के लोग भी लड़ने जाएँगे और टीचर्स वो इनसे इनकी पूरी पावर को यूज़ करने को कहती है और वो मासियाओ क्याओ से उसकी सिक्स सोल स्किल को यूज़ करने को मना कर देती है। वो दाई युएंग से उसकी सोल पावर को कंजर्व करने को भी कहती है और बिना सोल पावर को कंज्यूम किए सिर्फ़ नई प्लेट जो उसने खरीदा है उसका यूज़ करने को कहती है। दाई हुएंग कहता है कि मैं अपनी फ़र्स्ट फाइव सोल स्किल से ही इन्हें हरा दूँगा, तो ब्लेड का यूज़ करने की क्या ज़रूरत, जिस पर टीचर्स वो उसे समझाती है कि ओपोनेंट के कैप्टन की मार्शल सोल जी हुआन जू स्वॉर्ड है और इस तरह की मार्शल सोल के होने से उसके ऊपर ज़रूर रीजनरेशन की एबिलिटी होगी जो तुम्हारी सोल पावर को बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट कर सकती है, इसलिए तुम्हें अपनी सोल पावर को बचाना है और उसे एक ही ब्लो में हराने की कोशिश करनी है। अब श्रेक एकेडमी और royal spirit battle school arena में आती हैं और मैच स्टार्ट हो जाता है। ओपोनेंट टीम सबसे पहले अपनी मार्शल सोल से अपने आसपास बहुत बड़ी शील्ड क्रिएट करते हैं और ये देखकर माँ ज़ियाओ समझ जाती है कि उन्होंने इतनी ताकतवर शील्ड मैच होते ही इसलिए लगाई है ताकि उन्हें एक पावरफुल अटैक करने के लिए टाइम मिल जाए और इसलिए जू शैंसी कहता है कि वो उन्हें टाइम नहीं दे सकता है।
You how तुरंत स्पिरिट डिटेक्शन शेयरिंग का यूज करता है, जिससे सभी शील्ड के अंदर की चीजों को देख पाने लगते हैं और वो अंदर के लोग आपस में मिलकर एक अटैक फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं। माँ ज़ियाओ तुरंत जू शैंसी को ऑक्शन में लेने को कहती है और जू शैंसी उनके लीडर के साथ अपनी पोजीशन को स्विच कर देता है, जिससे उनका लीडर श्रेक एकेडमी के बीच आकर फंस जाता है। लेकिन वहाँ वो जू शैंसी भी एनिमी टेरिटरी में फंस जाता है, लेकिन उनका लीडर बिल्कुल भी नहीं डरता और कहता है कि मुझे पता था कि तुम इस टेक्निक को जरूर यूज करोगे। वहीं वो जू शैंसी के ऊपर वो सभी ओपोनेंट्स एक संग हमला कर देते हैं और जू शैंसी अपनी शील्ड से बचता है और कहता है कि मैं इसके लिए तैयार था। वो फिर तुरंत माँ ज़ियाओ त्याओ से स्विच कर लेता है, जिस वजह से वो माँ ज़ियाओ त्याओ की पोजीशन पर और माँ ज़ियाओ त्याओ जो श्रेक एकेडमी में सबसे ताकतवर है वो एनिमी टेरिटरी में आ जाती है और वो अकेले ही इन सभी को मारने लगती है। उसके पास फिनिक्स की पार है और वो बहुत ज्यादा ताकतवर है और सभी पर भारी पड़ने लगती है, लेकिन ओपोनेंट का लीडर वहाँ अपनी ताकत से हर जगह बांस उगा देता है और उन सभी को अपने ऑरा में डाल देता है और फिर उन ब्रास से श्रेक एकेडमी पर हमला करने लगता है। इस ब्रास के ऑरा में लीडर काफी ज्यादा ताकतवर है और वो दाई युएंग से लड़ रहा है और दाई युएंग के बराबर की उसके पास स्किल्स हैं। माँ ज़ियाओ त्याओ उन सभी पर अभी भी भारी पड़ रही है और वो जैसे तैसे शील्ड का यूज करके बचने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन तभी वो लीडर माँ ज़ियाओ त्याओ के आगे आ जाता है और कहता है कि लगता है तुम्हें हाइड एंड सीक खेलना बहुत पसंद है। वो अपने पर्पल ऑरा को और ज्यादा इंटेंस कर देता है और फिर किसी को कुछ नहीं दिखाई देता सिवाय ओपोनेंट की टीम के, और वो लोग ओरिजिनल वाला वेपन क्रिएट करने जुट जाते हैं। लीडर तो उन सभी को इधर उधर भटका रहा है और उसके टीममेट्स उस सोल गाइड टूल को अच्छे से असेंबल करने में लगे हैं। माँ ज़ियाओ त्याओ बहुत कोशिश करती है लेकिन उस लीडर को नहीं पकड़ पा रही होती क्योंकि वो लीडर इल्यूजन्स का यूज कर रहा है। अब ब्रास सोल मास्टर नीचे जाकर श्रेक एकेडमी पर हमला करने लग जाता है और अपने बड़े से ब्रास को उन पर डालने लगता है। जू शैंसी अपनी शील्ड लगाकर उससे इन सबको बचाने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी शील्ड टूट जाती है और सभी श्रेक डेविल्स बहुत ज्यादा घायल होने लगते हैं। शैनलिन अपनी आइस पार से ब्रास को जमाने की कोशिश करती है और यू हाओ अपनी डिटेक्शन पार से इस पर्पल ऑरा को झनकने की कोशिश करता है, लेकिन उसे कोई लीड नहीं मिलती। दाई युएहेंग अब अपनी मार्शल सोल का यूज कर ही लेता है और अपनी मार्शल सोल का यूज करने से वो काफी ज्यादा पावरफुल है और आसपास का ऑरा अपने आप बढ़ जाता है और वो उस बड़े से ब्रास को भी तोड़ देता है, लेकिन एक ही ब्रास को तोड़ने में उसकी हालत खराब सी हो गई है और ओपोनेंट कहता है कि मैं ऐसी कई ब्रास छोड़ सकता हूँ, देखते हैं कि तुम कितनों को संभालते हो। श्रेक एकेडमी की हालत पतली नजर आ रही है और उनका वो बड़ा वाला soul guide tool weapon attack भी बनने को रेडी है। और फिर दाई युएहेंग लेवल 9 का सोल गाइडिंग टूल वेपन जिसका नाम tyrant tiger soul refining knife है उसका यूज करता है और फिर पहले तो एक ही ब्लो में वो उसकी सभी ब्रास को काट देता है और फिर उस ब्रास सोल मास्टर को भी हरा देता है, लेकिन इतने में ही उनका वो पावरफुल सोल अटैक तैयार हो जाता है और ये सोल गाइडेड कैनन है और ऐसी कैनन एक आर्मी की आर्मी को डिस्ट्रॉय करने के लिए सफाइस रहती है। और जैसे ही वो इन पर इस कैनन से अटैक करने आ रहे थे, यू हाओ अपनी सारी मेंटल डिटेक्शन शेयरिंग की पार मा जियाओ त्याओ को दे देता है, जिससे मा जियाओ त्याओ उनको लोकेट करती है और फुल स्पीड में उसी डायरेक्शन में जाकर उन पर हमला कर देती है, जिससे उनका वो वेपन तुरंत टूट जाता है और वहीं ब्लास्ट होने की वजह से ओपोनेंट टीम के सारे मेंबर्स घायल हो जाते हैं और हार जाते हैं और फिर ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।